Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की नई वीडियो में हम बनाएंगे बड़ी आसान तरीके से अचारी मिर्ची। जो मार्केट से आप अचार लेके आते हो उससे भी बेहतर आप अपने घर पर बना के अचारी मिर्ची खा सकते हैं। उसे महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। उसके लिए आपको ज़्यादा तेल की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और ज़्यादा कुछ सामान की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। बहुत ही कम सामान में आज की वीडियो में हम बनाएंगे अचारी मिर्ची। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो बिना किसी देरी के। अचारी मिर्ची बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए Achar wali mirchi. मिर्ची को हम अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद उसके जो डंडे होते हैं उनको काट देंगे और उन्हें दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। मिर्ची को हम लंबे आकार में ही काटेंगे। तो मेरी कढ़ाई गर्म हो चुकी है। कढ़ाई में मैंने अपना तेल डाल दिया है। तेल आप कोई भी ले सकते हो, या तो मस्टर्ड ऑयल ले सकते हो या फिर आप सोयाबीन रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हो। तो ये मेरा मिर्च का मसाला है जिसे हम अचार में यूज़ करते हैं। तो मैंने मसाला ले लिया है। कढ़ाई में मेरा तेल गर्म हो गया है। अब अपने मैं मिर्ची डाल दूंगी तलने के लिए। मिर्ची को तेल में डालते वक्त आप किसी बर्तन से अपनी कढ़ाई को ढक दीजिए, नहीं तो मिर्ची का जो बीज होता है वो आपकी आंखों पर या चेहरे पर छिटकता रहता है। तो अभी हम कुछ देर के लिए अपनी कढ़ाई को ढक के रखेंगे। जब तक हमारी मिर्ची का छिटकना बंद ना हो जाए तब तक हम अपनी प्लेट को उठाएंगे नहीं अपनी कढ़ाई पे से। तो मेरी मिर्ची का छिटकना बंद हो चुका है। तो मैं अपने कढ़ाई में से प्लेट को उठा लेती हूँ और इसमें आधा चम्मच हल्दी डाल लेती हूँ, 1 चम्मच नमक डाल देती हूँ और दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमारी हल्दी और नमक मिर्चों में अच्छे से लग जाएंगे। उसके बाद हम मिर्ची को ढक के पकाएंगे। तो मिर्चों में मेरा मसाला मिक्स हो गया है। तो अब मैं थोड़ी देर इसको ढक के पका लेती हूँ। उसके बाद में हम मिर्ची का मसाला भी हम डालेंगे। तो अभी अपनी मिर्ची को हम 1 मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। तो मेरे यहाँ पर 1 मिनट पूरा हो चुका है। तो अब मैं मिर्ची का मसाला यहाँ पर ऐड कर देती हूँ। मिर्ची का मसाला हमें थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करना है ताकि हमारी सभी पूरी मिर्चियों में मसाला अच्छे से लग जाए। और अब इसको चलाते हुए पका लेंगे। तो ये हमारा बचा हुआ मसाला है जिसको भी हम ऐड कर देते हैं। मसाला जितना ज़्यादा होगा उतने ही ज़्यादा टेस्टी आपकी अचारी मिर्ची बनेगी। अच्छे से अपने मसाले को अपनी मिर्चियों में मिक्स कर लेंगे।
और इसको चलाते हुए पका लेंगे। अब अपनी मिर्ची को 1 से 2 मिनट के लिए ढक के पका लेंगे ताकि हमारी मिर्ची में से पानी सारा निकल जाए। तो हमारे यहाँ पर 1 से 2 मिनट हो चुके हैं। अब उसके बाद में हम आधा नींबू अपनी मिर्ची में ऐड कर लेंगे। नींबू से हमारे मिर्ची में खट्टापन आ जाता है और हमारी मिर्ची बहुत ही बढ़िया और ज़्यादा टेस्टी भी लगती हैं। इन मिर्चियों को आप महीनों भर स्टोर करके भी रख सकते हैं या फिर आप रोज़ के रोज़ भी इन्हें खा सकते हैं। पराठों के साथ, दाल के साथ या फिर सूखी सब्जियों के साथ में अगर अपनी अचारी मिर्ची को खाएं तो यह बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो मिर्ची में हमने अपने नींबू को अच्छे से ऐड कर लिया है और हमारी अचारी मिर्ची बनकर तैयार हो चुकी है। तो मैं गैस को ऑफ कर देती हूँ और एक बाउल में आपको मिर्ची निकाल के मैं दिखा देती हूँ। तो ये बनके तैयार हो गई मेरी अचारी वाली मिर्ची।
अगर आज की मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो कर लीजिए लाइक और कर लीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब। साथ में घंटे के बटन दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। तो मेरी आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलूंगी आपसे फिर अपनी अगली वीडियो में किसी और नई सिंपल रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए Anu art class. Good bye, take care and thanks for watching my YouTube video. Bye bye.